अंचल पदाधिकारी और बंच्छेत्र पदाधिकारी शाइद उन लोगों ने अपना जागिर समझ लिया है या फिर कानुन को अपना जागिर समझ लिया है अनुमंदल के बाथ को उन लोग मानने के लिए तियार नहीं है आखिर वज़ा क्या है नौर प्रखंड के जो ग्राम सभा के लोग है जो बनाधिकार समीति के लोग है और उपायुक मौदै से ये सवाल करने के लिए पहुचेंगे अधिकार से बंचित क्यों है क्यों सोतेलपन ब्योहर है हमारे साथ कभी नहीं सोचा कि हम लोग जगे हैं कि सोय है और ये कानून और एक्ट क्या है और कौन सी धारा में क्या होता है ये लोग वो चीज नहीं है ये लोग एक जनवार की तरह लोग होते हैं आया अपना पेट भर रहा है उससे कोई मतलब नहीं मैं A.R. बोकारवी ग्रामेंट टीवी में आप सबका हम स्वागत करते हैं और हम केमरामेंट से चाहेंगे कि साहब जड़ा दिखाईए कितने सारे लोग यहां पे गोलबंध हुए हैं और ये भीड जो आप देख रहे हैं ये करीब करीब हमारे बोकारों के 9 ब्लॉक के तम सबसे पहले मैं ग्रामेंट टीवी के जितने भी दर्सक बंदू हैं सबों को मैं जहार खंडी जोहर पेश करता हूं सवाल है कि आज दिनांग 3 गारह 2022 को समय 12 बजे से बोकारों जिल्ला के लगबग 9 प्रखंड के 130 ग्राम सभा के लोग जो ग्राम सभा के नेत्वित करी लोग हैं और जिन्होंने पेशा कानून और बनाधिकार कानून 2006 नियम 2008 के संसोधन नियम 2012 के तहत अपने गाउं सिमा के बंचित्र का सामुदाइक अधिकार का दावा और सामुदाइक बंप्रबंधन का अधिकार का दावा एवंग ब्यक्तिगत अधिकार का दावा 2017 से लेकर के 2022 तक लगबग 130 ग्राम सभा के लोगों ने अपने गाउं सिमा के बंच्षित्र का सामुदाइक दावा अनुमंडल अस्तरिय बनाधिकार समिती के समख्च कर चुके हैं लेकिन आज बना धिकार समिती के जितने भी दावे अनुमंडल अस्तर पर जमा हुए हैं एक भी गाओं के लोगों को समुदाइक अधिकार का पट्टा नहीं मिला जबकि राइसरकार के दुआरा कम से कम दो तीन बार जिल्ला दंडा धिकारी हमारे उपायुक्त महोदय को दिसार निर्देश उनकी यहां से चिठी भी आया उपाईुक्त महोधय के दुआरा हर अनुमंदल पदा धिकारी को उसका चिठी बेज दिया गया आपका जुम्राएक्षन प्लांड के तहट भी राई सरकार के दुआरा चिठी बेजा गया था जुम्राएक्षन प्लांड के तहट जो 15 पंचायद आते हैं उन लोगों के द्वारा भी जो सामुदाईक बनाधिकार का दावा अनुमंडल अस्तर ये बनाधिकार समिती के समक्ष जमा कर दिया गया है। अपना जागिर समझ लिया है या फिर कानुन को अपना जागिर समझ लिया है जो 1927 और सेक्षन 3 पब्लिक लेंड विहार इंक्रोच्मेंट अक्ट 1956 के तहट ये लोग जो हैसो दफा लगा करके अभी जो अनुसुचित छित्र विस्तार अधिनियम जो पेशा कानुन जिसको हम लोग बोलते हैं पेशा कानुन का भी खुलेः लंगन किया जा रहा है अभी जो बंच्षित्र में आदिवासी लोग नहीं हो के अल्रेडी एस जो साब प्रमान करते हैं कि धारा बना धिकार कानून का धारा चार का उपधारा पांच के अताथ तब तक वहां के आदिवासी मूलवासियों को बेदखल नहीं किया जाएगा जब तक कि इसका संग्यान का कारशकलाब पूरा नहीं हो जाता है जब तक कि उस वजह को जानने के लिए आज बोकारो जिल्ला ग्राम सभा मंच के नौ प्रखंड के जो ग्राम सभा के लोग हैं जो बनाधिकार समीति के लोग हैं ये लोग एक डेट निर्धारित किये हैं एक ग्यारह ग्यारह दो हजार बाइस को उपायुक्त महोदय के समक्ष हज्यारों की ताइदाद में पहुँचेंगे और उपायुक्त महोदय का बात मानने के लिए एक बन विभाग का बन रक्षी त्यार क्यों नहीं हो रहा है और एक अंचल पदादिकारी आपका बात को मानने के लिए त्यार क्यों नहीं हो रहा है इस सवाल को पूछने के लिए वुकारो जिल्ले के नौ फ्रकंड के 130 ग्राम सभा के लोग जिल्ला उपायुक्त के समक्ष पहुंचेंगे धन्यवाद तो मैं तमाम अधिकारी पदाधिकारी जो हमारे वीडियो को देखते हैं किसी भी माइध्यम से हम उनको कहना चाहते हैं कि ये बड़ा संकेत बड़ा आववान बड़ा आंदोलन 11-11 को क्या जाएगा आप लोग साथ धान रहिएगा मेडम आपका नाम क्या हूँ? अभी तक हम देखे जितना भी जमीन हो और हर जगा अतिकर्मन हो रहा है जमीन के बाद तो पूछे ही नहीं यहां एस्टी के नाम से अब क्या कहता है कि यह जमीन एस्टी का नाम नहीं बिखेगा बोलता है उसके बाद उसको दान में उसको कोई संस्था का नाम दे करके मनें किसी तरह लूटने का सड़यंतर रचा हुआ है अब ऐसे नहीं होने देंगे हमारे समाज में भी बाल बच्चे है जदाने के ज़ोरत है अभी महिला लोग PC लेकिन 15 साल के बाद से जो भी हो रहा इधर सब पढही लिकी महिला लोग लड़की लोग निकल के आई है पहले नहीं थी लेकिन अब जग जई है सारे जो बाहर के लोग जग जई है आप लोग की हम लोग सिस्टम से काम करेंगे हम लोग को किसी से लड़ना नहीं है और लोगों को जो अधिकार मिलता है हमें क्यों नहीं मिलेगा भारत वर्स में जब 1947 से अब हमारा दे अजद हैं तो फिर हमारे साथ ऐसे 118 क्यों अभी जैसे विरसादान निकराएं मीडम मेडम बाकि लोगों को अधिकार मिलता नहीं है वो लोग तो लूट लेते हैं अधिकार से बंचित तो आप लोग ना है वही बत तुम्हें बता रही हूँ आपको, अधिकार से बंचित क्यों है, क्यों सोतेलपन ब्योहर है हमारे साथ, ऐसे क्यों, जब एक मा का बच्चा, हम पूरा भारत का बोरे भारत देश के हैं, हर जगह का सब का अलग-अलग कल्चर हो गया है, हर जगह का अपना नियम हो ग अपना काम कर ले रहे हैं हम लोग का बच्चा लोग कुछ नहीं हो पा रहा है हमारे रोजगार कुछ नहीं हो रहा है तो इसमें कहीं न कहीं हम लोग के साथ सोतेलापन ही हो रहा है चलिए इसमें कहीं न कहीं हम लोग के साथ सोतेलापन का बेवाहर हो रहा है और बोकारो जील कारी आप लोग का अधिकार का हनन कर रहे थे उन लोग की नीद उड़े गी देखे सभी के उपास्तित्य में हमारे करमेंट इंट तो उड़ेगी इसलिए उड़ेगी इन लोगों आँ самых जहा हैं को यहां एक और खिंगे काक्त拜拜 कारे थ किया गारा करे खता थिं आ अया पर बंहे ले बहुत में काम से पर कंत्रूब मत्लब नहीं यह लोग का अपना पेट भरने का हिसाब कितब है, टोपी पर टोपी यह लोग को मिला के चलना है, ठाना उससे मिला है, आपका सियो मिला है, आपके चौकिदार मिला है, आपके दलाल मिले है, सारे लोगों का एक ही मकसद है कि यहां के लोगों को बेकूब बना करके हम लोग तो ऐसा समय आप नहीं रहा आप समय बदला है जब हम लोग जारखन को लड़के ले सकते हैं तो इसमें हमको क्या दे रहा है यह तो मेरा कानून है जब वो कान जब जबर्जत मेरा लड़ाई था हाथियार से लड़े थे अब तो हमारे हाथ में पढ़े लिखे नोजवान लोग हो गये हैं पढ़े लिखे बिद्वान हो गये हैं कानून के किताब है हमारा कोट में उकिल हो गया हमारा थाना में सिपाई हो गया है अब हम कब छोड़ने नहीं जा रहे हैं अब यह जो हमारा गारा गारा को जो निरना है यह हमारा सभी बोकारों जीला का गरम सभा की यह भावनाएं हैं और हम लोग उस दिन कि जितने भी हमारे जान के लोग हैं कितने गरम सभा के जो जनता है है हमारे उस दिन सारे लोग अपना तन मन के साथ उस दिन डिशी साहब को हम लोग पूछेंगे कि आपने यहां विकास के लिए आया आया है यह न था बिनस के लिए आया आप तो सुनते हैं कि डिशी साहब है अच्छा दिसी का मतलब है कि आक बोस लेगिन आपके चुहे लोग आपका बात नहीं सुनता है. अब किस बात के डिशी है, हम लुटे सवाल करेंगे. अगर आप डिशी हैं, तो आपके नीचे के लोग को अभी तक सोया हुआ है, आपने चिठी दिया, वोग ने का किया. अब पुछ्ठे क्यों नहीं है? अब हैं किस बात के DC? खाने के लिए DC है या लुटने के लिए है? या इन दलालों को पसने के लिए DC है? हमारे यहां के जनताओं को अधिकार क्यों नहीं मिलता है? आज जो अंदोलन में आपने मुहमिंट खड़ा किया, किसका गलती है? आपका गलती है, आपके पदाधी करिय का गलती है, यह तमाम बात हम लोग उस दिन गारव गारव को हमारे सभी 9 परखंड के 135 पंचाइद के सारे लोग हम लोग एक जूट होंगे और उस दिन जाकर के DC साब को धन्यवाद करेंगे। तो भाई साब को आप लोग देख रहे हैं, लंबे-लंबे दाड़ी है, कितनी बारीकी से कितने कम शब्दों में सारी कमिया जो अफिसर की होती है, उन्हें लूटने का जो तरीका होता है, उन्हें रख दिया, सर जी आपका नाम क्या हुआ है? हमारा नाम ओम प्रकास मान ज देख सकते हैं, तो यहां पर महिला आएं भी कुछ हमको देख रहे हैं, सामिल हो रही है, दुर्गा सेना के महा सचीव सवाधिवक्ता जी, विर्शाहजदा जी है, और बाकी भी दुर्गा सेना के महिला सदस्गन है, तो लग रहा है कि ग्यारा तारीक से पहले, जो हमारे बिर्शाहजदा जी ने जो बाते रखी है, सुनेंगे अधिकारी, सुनेंगे या नहीं सुनेंगे, वो तो उनके मर्जी है, लेकिन गारा गारा को तो हम लोग उतर रहे हैं, वो फिक्स है, और 130 ग나म सभा हम लोग का बुकारोजीला में है, वो 130 ग나म सभा के सभी लोग आए पुछे जाएगा कि आपने बनादिकार कानूं के तहत इतना दिन से लंबित पड़ा हुआ है आपका बार-बार चिठी देने के बाद भी सब्मिट करके आपका दावा नहीं दे रहा है आपको बन पट्टा निर्गत करने में कहा निंदिकत हो रहा है उसको जवाब हम लोग पुछेंगे एक चीज मैं बताना चाहूंगा बनादिकार कानूं 2006 में जब बना इसके बाद से जीला अस्तर ग्राम सबा मंच का हम लोग का जो बबुलाल जी बताए कि डिसी साफ जो पुरा जीला का एक हेड होते हैं लेकि इस बनादिकार कानून में उनको जिम्मवारी मुख रूफ से है वो मुन्टरिंग कमिटी का एक अध्याच भी है इस पुरा जीला का बनादिकार कानून को लागू करने का मुन्टरिंग कम लोग काम कर रहे हैं और स्टू इस डियो सहाब है अनुमंडर लास्तर का बनादेकार स्वामिती का अधियाच है अजिए लास्तर में डिषी साहीं यह लोग क्या करते हैं परते एक तीन महिना तृम सीक रिपोर्टिंग भी सकते तृम मासिक मीटिंग भी बोल सकते हैं उसको मुनिटरिंग कमेटी का बैठक भी बोल सकते हैं वेलग 2006 से यह अभी 2002 का बात नहीं है दो हजार अभी हम लोग केंदर को भी दे आ रहे हैं अभी हम लोग का राज का मुख सची जो है उनको विलोग दे रहे हैं अब मुख सची जी केंदर भरस सरकार को जो भरस सरकार का मुख सची वह उनको भेजते हैं यह टर्म देखा जाए तो परतेक तीन महिना तीन महिना में जा रहे ह तो कहा जाए 2006 से अभी तक, कितना साल हुआ, लबग 16 साल, मान सकते हैं 16 साल, तो 16 साल में कितना तीन महिना गुजर गया, लेकिन हमारे बोकारो जीला में कितना लोगों को, कितना गाउं को, एक भी गाउं को भी अधिकार देखा दे, हमारा डिसी सहाब, कि हमने एक गाउं को स कहां देखा पार हैं अगर होता हम लोग आज नहीं होते हैं अगर देते आँ देखा भी देते तां किया नहीं रहते नि अभी देखिय ट्रेनली dużo देखार में 311 तक का बनाधिकार प्रमानपत्र मिला noi कुछ में तर यजी लेकिन दूरॉटील समुदाईक अधिकार परमानपत्र नहीं दिया गया है 2006 से अभी तक लेकिन मुनिटरिंग कमीटी का बैटक बैट रहा है लेकिन उनलोग खाली कोलम पूरा कर है कागजिक में लेकिन गाउं के लोगों को यहां के अधिवासी को अंदेखा करके रखा है और यह पेटरवार का छेत्र है बुकारो जिला का पेटरवार छेत्र से में ए आर बुकारवी ग्राविन टीवी से जय जहार खण